Hello everyone, how are you all. Vidhik Shiksha के आज के सेगमेंट में आपके साथ हूं मैं आपका मित्र Man Mohan Joshi और हम सॉल्व कर रहे हैं IPC से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस चैप्टर वन और इंट्रोडक्शन के। तो बिना ज़्यादा बात किए आइए सीधे शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अपराध भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत दंडनीय है? ऑप्शन है, इटली का नागरिक पाकिस्तान में भारतीय की हत्या कर देता है, इटली का नागरिक जम्मू कश्मीर में भारतीय की हत्या कर देता है, भारत का नागरिक इटली में इटली के नागरिक की हत्या कर देता है। तो इटली का नागरिक पाकिस्तान में क्या कर रहा है, इससे भारत का कुछ लेना देना नहीं है, समझिए। इटली का नागरिक जम्मू कश्मीर में भारतीय की हत्या कर देता है, तो अब 31 अक्टूबर 2019 से ये इस पर जो बी वाला ऑप्शन है, इस पर भारतीय दंड संहिता लागू होगी। भारत का नागरिक इटली में इटली के नागरिक की हत्या कर देता है, तो इस पर भी भारतीय दंड संहिता लागू होगी। तो अभी ये जो क्वेश्चन है ये पहले यूपी एपीओ में, पीसीएसजे में, आरजेएस में और एमपी सीजे में भी पूछा गया है। तो इसमें पहले होता था आंसर सी, लेकिन अब जो नया आंसर होगा वो सी नहीं होगा, अब आंसर होगा बी और सी दोनों। आप इसको ध्यान रखिएगा, ये पुराना क्वेश्चन है और कहीं भी आप देखें इसका आंसर आपको यही मिलेगा, क्योंकि ये पहले पूछा गया है, तो वो क्वेश्चन मैंने सीधा उठा लिया यहाँ पर मैं। तो आप जानें इसका आंसर बी और सी है, इसे याद कर लें, उत्तर सी नहीं है। लेकिन मैंने बताया आप किसी गाइड में या किसी एग्जाम पेपर के सॉल्व में देखेंगे तो आपको सी आंसर मिलेगा, अब ये काम का नहीं है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, क्या भारतीय दंड संहिता 1860 के अंतर्गत दंडनीय कोई अपराध भारत की भूमि के बाहर कारित करने वाला कोई भी व्यक्ति किसी भी भारत के न्यायालय में उत्तरदायी होता है? मैं समझा चुका हूं पहले क्वेश्चंस में ये। तो हाँ, केवल यदि वह भारत का नागरिक है तब, यदि वह जुर्म करने के पश्चात भारत आता है तब नहीं। तो इसका आंसर क्या है? केवल यदि वह भारत का नागरिक है तब। और मैंने ये समझा रखा है पहले ही, इसलिए ज़्यादा टाइम इस पर नहीं लगा रहा हूँ मैं। भारतीय दंड संहिता के उपबंध किसी ऐसे अपराध को भी लागू होते हैं जो किसी विदेशी द्वारा भारत से बाहर और परे किसी स्थान पर भारत के नागरिक के विरुद्ध किया गया है, या किसी ऐसे अपराध को भी लागू होते हैं जो किसी विदेशी द्वारा भारत के किसी राजनयिक मिशन में किया गया है। भारत के नागरिक द्वारा भारत से बाहर और परे किसी स्थान पर किए गए ऐसे अपराध को भी लागू होता है जो उस विदेशी राज्य की विधि के अनुसार अपराध है, किंतु भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत अपराध नहीं है। भारत में रजिस्ट्रीकृत किसी पोत या विमान पर, चाहे वह कहीं भी हो, किसी व्यक्ति द्वारा किए गए अपराध को लागू होता है। तो ये चैप्टर वन के धारा दो तीन चार से संबंधित प्रश्न आपके सामने आ रहे हैं। मैंने बहुत डिटेल में समझाया है आपको ये कि कहाँ कहाँ ये लागू होगा। तो इसका आंसर द है, आप इसे नोट डाउन कर लें और याद कर लें। एक विदेशी है, उसने एक दूसरे विदेशी बी को एक विदेशी जलयान में जो खुले समुद्र में था छुरा घोंप दिया। ए और बी को उपचार के लिए मुंबई लाया गया, जहां बी की मृत्यु हो गई। ए भी मुंबई में उपलब्ध है। ए के विचारण में भारतीय दंड संहिता के लागू होने के बारे में कौन सा सही है? तो मृतक और अभियुक्त दोनों विदेशी हैं, अपराध खुले समुद्र में घटा है, ए को भारतीय दंड संहिता लागू नहीं होगी और इसीलिए ए का भारत में अभियोजन नहीं किया जा सकता।
भारतीय दंड संहिता विदेशियों को बिल्कुल लागू नहीं होती, अतः ए का भारत में विचारण नहीं हो सकता। अपराध भारत के राज्य क्षेत्र में पूरा हुआ और अभियुक्त ए भारत में उपलब्ध है, अतः भारतीय दंड संहिता लागू होगी और उसका विचारण मुंबई में किया जाना चाहिए। भारतीय दंड संहिता भारतीय और विदेशी दोनों को लागू होती है, अतः ए का विचारण होना चाहिए। बड़ा आसान सा प्रश्न है और इसका आंसर आपके सामने धारा तीन और चार पढ़ेंगे तो निकल आएगा। दोनों विदेशी हैं, अपराध भी खुले समुद्र में हुआ था, इसलिए इसमें भारत का कोई लेना देना नहीं है, तो इसको आप जानें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। अमेरिका का नागरिक ए भारतीय वायुयान में यात्रा करते हुए सहयात्री ब को चोट पहुंचाता है। अब इसमें एक बात समझने की ज़रूरत है, सीधा आंसर भी आपके सामने है। भारतीय वायुयान में यात्रा कर रहे हैं तो भारत में रजिस्ट्रीकृत वायुयान में या कहीं और अगर अपराध हो रहा है तो भारत के किसी भी न्यायालय में मुकदमा चलाया जा सकता है। धारा चार की कहानी है, उत्तर भी सीधे ही आ गया है और आगे भी सारे ही उत्तर साथ में आ गए हैं, तो मैं इसको कंटिन्यू ही कर रहा हूँ और ये क्वेश्चंस आप देख लीजिए बस। वापस से स्लाइड पीछे ले जाकर करना आसान नहीं है, उसका रीज़न है कि क्योंकि दिन में बहुत सारी आवाज़ें आती रहती हैं, घर में बहुत सारे लोग हैं, लॉकडाउन का समय है, तो मैं आधी रात को अभी बारह बज के पच्चीस मिनट हो रहे हैं, मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो बस मैं इसके बाद सोना ही चाह रहा हूँ। तो क्वेश्चंस आपको बता देता हूँ, आप इसे समझ लीजिएगा, आंसर भी लिखते ही चलिए साथ में, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन है, कुछ मामलों में अपराध तब भी घटित होता है जबकि कार्य अपराध या आपराधिक आशय से न किया गया हो। तो कठोर दायित्व का एक सिद्धांत है, आपको जानना चाहिए, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी से कहते हैं हम, डॉक्ट्रिन ऑफ स्ट्रिक्ट लायबिलिटी, कठोर दायित्व का सिद्धांत, जहां पर मैं अपराध तब भी होता है जब आपराधिक मनःस्थिति न हो। ध्यान रखिए, वैसे साधारण नियम यह है कि आपराधिक मनःस्थिति या मतलब मेंस रिया न हो तो अपराध नहीं होगा, कोई भी कार्य अपराध नहीं है। लेकिन अगर कार्य बिना आपराधिक मनःस्थिति के भी अपराध है, जैसे एग्जाम्पल दे दूं मैं आपको कि अगर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट सेक्शन 138 का एक एग्जाम्पल लेते हैं कि आपने किसी को चेक दिया, चेक देते समय आपके अकाउंट में पर्याप्त पैसा भी है, ठीक है, आपका मन भी है पैसा देने का, लेकिन जिस दिन वो आदमी चेक लगाता है किसी ज़रूरी काम से आप पैसा बैंक से निकाल लेते हैं, समझ लो घर में कोई बीमार पड़ गया, आपने बैंक से पैसा निकाल लिया, चेक डिसऑनर हो गया, क्या आपका आपराधिक मन था? इसका आंसर है नहीं। लेकिन क्या ये अपराध है? बिल्कुल अपराध है, सजा मिलेगी भैया 138 में। इसे ही कहते हैं कठोर दायित्व या स्ट्रिक्ट लायबिलिटी। क्वेश्चन देखिए, निम्न अपराधों में से कौन सा कठोर दायित्व का अपराध माना जाता है? ऑप्शन नंबर ए है उपहति का अपराध, ऑप्शन नंबर बी है हमला का अपराध, ऑप्शन नंबर सी है द्विविवाह, ऑप्शन नंबर डी है चोरी। तो इन चार में से आपको अंडरलाइन करना चाहिए बाइगेमी या द्विविवाह कठोर दायित्व के अंतर्गत आता है। मतलब अगर व्यक्ति पहले से शादीशुदा है और दोबारा बिना किसी आपराधिक मन के अगर वो शादी करता है तो भी अपराध की कोटि में आएगा। सेक्शन 494, 495 IPC में सजा मिल सकती है उसे।
कुछ क्वेश्चंस और देख लीजिए। किस अपराध में आपराधिक मनस्थिति आवश्यक कारक नहीं है? तो ये इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पहले भी अपलोड कर चुका हूँ। तो ऑप्शंस हैं हत्या, दहेज हत्या, हत्या का प्रयत्न या द्विविवाह। अभी ये आंसर आया है जो बाइगेमी या द्विविवाह शब्द हमारे पास में है, इसमें आपराधिक मनस्थिति आवश्यक नहीं है। आपको रॉन्ग आंसर सेलेक्ट करना है। सामान्य रूप से एक व्यक्ति किसी अपराध में कैसे भागीदारी हो सकता है? जब वह स्वयं अपराध करता है तब, जब वह अपराध, आपको गलत उत्तर बताना है, ध्यान रखिएगा। तो जब कोई व्यक्ति स्वयं अपराध करता है तो अपराध में भागीदार होगा, आंसर है हाँ। जब वह अपराध करने में भाग लेता है तब भी वह अपराधी होगा। जब वह घटना स्थल पर उपस्थित रहता है तो केवल घटना स्थल पर उपस्थित रहना किसी को अपराधी नहीं बनाता। डी ऑप्शन देखिए, जब वह किसी अन्य व्यक्ति को अपराध करने के लिए अपना एजेंट बनाता है या उसको अबेट करता है, प्रेरित दुष्प्रेरित करता है, तो इसका आंसर सी स्पष्ट है, केवल घटना स्थल पर रहना किसी को अपराधी नहीं बनाता। प्रश्न है कौन सा अपूर्ण अपराध है? तो अपूर्ण अपराध क्या होते हैं समझिए। अपूर्ण अपराध होते हैं, इसे अपराध के ऑफेंस के स्टेजेस क्या हैं, अपराध के चरण क्या हैं। तो सबसे पहले कोई एक मनुष्य होगा, ह्यूमन बीइंग, वो एक आपराधिक मनस्थिति को धारण करेगा जिसे हम कहते हैं मेंस रिया। फिर वो प्रयत्न करेगा, प्रयत्न करने के बाद अपराध पूरा हो जाएगा। तो जब प्रयत्न के स्तर पर रहे, षड्यंत्र के स्तर पर रहे, दुष्प्रेरण के स्तर, मतलब कार्य हुआ ही नहीं है, जो अपराध है, जैसे मान लेते हैं चार लोगों ने मिलकर एक प्लानिंग बनाई किसी को मारने के लिए और इससे पहले कि मारते चारों पकड़ लिए गए, तो ये किस बात का अपराध बनेगा? ये बनेगा आपराधिक षड्यंत्र का। और अपराध क्या माना गया? अपराध माना गया अपूर्ण अपराध। या जैसे एग्जाम्पल के लिए ए नाम का आदमी बी नाम के आदमी को मारना चाहता है और उस पर वो गोली चलाता है, गोली उसको लगती ही नहीं है, कहीं और चली जाती है, तो अपराध हुआ क्या? Actually offence has not been committed yet, अपराध नहीं हुआ लेकिन उसने प्रयत्न किया, तो कैसा अपराध है ये? अपूर्ण। अपूर्ण अपराध का मतलब जो पूरा नहीं हुआ, इंग्लिश में इसे कहते हैं इनकोएट ऑफेंसेस। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी तैयारी नहीं है? तो, तो या क्वेश्चन ठीक कर लीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी अपराध की तैयारी नहीं है? ये मिस्टेक इसीलिए हो रहे हैं क्योंकि ये सारी टाइपिंग भी मैं कर रहा हूँ, कंटेंट भी मैं बना रहा हूँ, स्लाइड भी बना रहा हूँ और आधी रात को रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ। तो ये छोटी मोटी मिस्टेक्स के लिए मुझे माफ़ करते रहना आप लोग। मुझे हिंदी टाइपिंग नहीं आती है, मैं यूनिकोड से टाइप करता हूँ और ये टाइपिंग मुझे बड़ा समय लेता है, फिर भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रह जाती है, तो प्लीज़ आप इसे इग्नोर करना, लेकिन अपने आप करेक्ट करते जाओ, आप लिख रहे हो अगर नोट्स बना रहे हो तो। लिखा है निम्नलिखित में से कौन सी तैयारी नहीं है, तो आप इसे लिखना निम्नलिखित में कौन सी तैयारी अपराध नहीं है। तो बैंक लूटने की तैयारी, डकैती डालने की तैयारी, सिक्कों की कूटकरण की तैयारी, भारतीय सिक्कों के कूटकरण के लिए डाई बनाने की तैयारी। तो बी सी डी ये तीनों अपराध की कोटि में आते हैं, IPC में इसके लिए पनिशमेंट है। लूट करने की तैयारी अपराध नहीं है, ध्यान रख लीजिएगा। प्रिपरेशन टू कमिट लूट और robbery is not an offence. तो ए जो है ये अपराध नहीं है, तो तैयारी नहीं है की जगह अपराध नहीं है लिख लीजिए। क्वेश्चन है कॉमन लॉ में निम्नलिखित में से कौन प्रतिनिधिक दायित्व का अपवाद नहीं है? प्रतिनिधिक दायित्व होता है वाइकेरियस लायबिलिटी, ध्यान से समझिएगा। और वाइकेरियस लायबिलिटी जो शब्द हमारे पास में आता है, ये आता है एक मतलब जब कभी किस कोई व्यक्ति अपराध कर, कर रहा है और अपराध करने वाला आ, क्या कहें कि प्रतिनिधिक रूप से दायित्वाधीन होता है, उसकी लायबिलिटी बनती है। और ये जो है कठोर दायित्व के सिद्धांत के का एक भाग माना गया है और प्रतिनिधिक दायित्व होता है। ये स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का एक पार्ट माना जाता है जहाँ पर में व्यक्ति प्रतिनिधि रूप से दायित्वाधीन होता है। तो प्राइवेट न्यूसेंस इसका अपवाद नहीं है, आप इससे जानकारी मिले। तो आज के लिए इतना ही। आज बहुत सारे क्वेश्चंस हमने कर लिए और मुझे उम्मीद है कि आपको कहानी समझ में भी आ गई। आज बहुत सारे क्वेश्चन और आंसर साथ में ही आ गए। मैं, मुझे सोने की भी जल्दी हो रही है तो मैं जा रहा हूँ। आज बहुत ही कैजुअली हमने क्वेश्चन कर लिया। अगली बार वापस से खूब सारे क्वेश्चन करेंगे और प्रॉपर स्लाइड बनाकर लेकर आऊँगा, ऐसा मैं वादा करता हूँ। तो आप भी अगर रात में सुन रहे हैं तो सो जाइए और दिन में है तो एक बार वापस रिविज़न कर लीजिए। इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएंगे चैप्टर वन से। यहाँ हमारा चैप्टर वन IPC का इंट्रोडक्टरी पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब कल हम सॉल्व करेंगे या नेक्स्ट जब लेक्चर आप देखेंगे आगे तो चैप्टर टू से हम क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। Bye bye, take care, have a nice time.